है ना, आपका जो क्लाइंट होता है वो गूगल पढ़ के आता है, बराबर है। गूगल पे जाएगा, दुनिया भर के कैलकुलेशन अवेलेबल है, बराबर है। जैसे ही वो गूगल पे जाएगा, हो सकता है उसका कैलकुलेशन ये दिखे, या सपोज उसने गूगल नहीं पढ़ा, आपके पास आया डायरेक्ट, उसने तो ये पढ़ा होगा dividend taxable at normal rate. ध्यान से सुनना, इसका पैसा कैसे बनाते वो समझा रहा हूं, किताब के बाहर की चीज है। <clears throat> डिविडेंड पे नॉर्मल रेट पड़ा होगा पर एनहांस सरचार्ज नहीं लगता। गूगल में ये थोड़े नहीं लिखा है टैक्स प्लानिंग कैसे करते हैं। अब वो क्लाइंट आएगा, क्लाइंट के सामने वो क्लाइंट आपको बताएगा सर ये 3 करोड़ है, ये 15 लाख है, 15 लाख है। उसको दिखाना सर टैक्स आ रहा है 1 करोड़ 21 लाख 81,390। वो बोलेगा सर इतना टैक्स, सर कुछ तो करो। उठने का ऐसा चेयर से, <clears throat> चेयर बाजू करने का। इनर यू, आपको मालूम है यही चीज विदाउट एनी एडजस्ट किए भी 19,500 कम हो सकती। ऐसे घूमने का। डॉक्टर और सीए चिंता में घूमने लग जाए मतलब सामने वाले को तकलीफ आ जाती है, बराबर है। सामने वाले तो सर क्या हुआ, आई एम जस्ट थिंकिंग। हम्म, फिर ऐसा एक बुक लेने का, ठीक है, तुम्हारे ऑफिसेज में वैसी बहुत सारी बुक रहेगी, कोई भी बुक उठा लेने का, उसको क्या समझ रहा क्या है, <laughs> ऐसा कुछ भी करने का कैलकुलेटर पे, ठीक है। और कुछ नहीं समझ में आया तो plus minus divide into check check, calculator बंद, बराबर ये करने का ना। सर आपका टैक्स 121 81 310 आ रहा, मैं इसमें से सर 10,000 कम कर सकता हूँ टैक्स, 10,000 अपफ्रंट कम कर सकता हूँ, टोटल 19,500 है, पर उसको अपनी वैल्यू नहीं पता चलेगी, वैल्यू क्रिएट की जाती है, उसको वैल्यू नहीं पता चलेगी। उसको बोला सर 10,000 तक कम कर सकता हूँ, लेकिन सर इसके लिए मुझे कुछ एडजस्टमेंट्स करने पड़ेंगे। अ, भाभी का फाइल है? बोलेगा नहीं वाइफ रिटर्न नहीं भरती, आप वाइफ का रिटर्न भरवाइए, उसके रिटर्न के लिए सर हार्डली 2,000 लगेंगे, पर आपका टैक्स 10,000 से कम होगा। सर वो कैसे? भाभी का रिटर्न भरवाइए। Lifting of corporate veil, new client created 2,000 additional income, क्योंकि अब वो एक बार रिटर्न भरेगा तो हर बार भरेगा। समझ में आ रही बात? उसके बाद में वो बोलेगा सर देखो ना और कुछ कम हो सकता तो। आ, क्या किया जा सकता है सर? देखो सर पर खर्चा लगेगा उसमें। कितना? एक हजार रुपये लगेगा सर, अंदर देना पड़ता है थोड़ा, लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल। ये आपको समझ रहा है, किसी को कुछ नहीं देना है सर। एक हजार रुपये अंदर देना पड़ेगा और पांच हजार कम हो जाएंगे। As against this client who is not from a commerce background, apply his mind. पांच हजार बचेंगे, बदले में कितने देना है? एक हजार, नेट बेनिफिट चार हजार। ठीक है सर, चलेगा। अपने को मालूम है उन्नीस हजार पांच सौ का डिफरेंस है, अब तक हम पंद्रह पे ही पहुंचे हैं। एक हजार additional income, this is apart from what we will charge as a fees. समझ आ रही है ना बात? हाँ, वो बोलेगा सर देखो ना और कुछ कम होता है क्या। हाल फिलहाल मैं बोला सर आप जाइए मैं करता हूँ, शाम में फोन करना। हाँ हेलो रविंद्र जी, सर बहुत मेहनत लगी दिन भर से, बट मैंने आपको पंद्रह का कमिटमेंट दिया था सर, सेम पैसे में ही, कोई एक्स्ट्रा पैसा नहीं लगेगा, मैं एक्चुअली नाइनटीन फाइव हंड्रेड कम करूंगा। और सर इस ये सिर्फ आपके लिए है, हम बैठे हैं सर आपकी सर्विस में, आपको बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मैं नाइनटीन फाइव हंड्रेड कम करता हूँ, फाइनल आपका टैक्स आ जाएगा one twenty one sixty one eight ninety, ठीक है। और कुछ भी लगे सर आधी रात को बुलाइए सर। अंडरस्टैंड, मार्केट में तेरा वैल्यू तब बढ़ेगा जब तूने कमिट पंद्रह का किया और दिया उन्नीस पांच सौ। उसको लगेगा मां कसम ये तो फर्स्ट अटेम्प्ट लग रहा है, गोल्ड मेडलिस्ट। ये अपने को पता है, कई अटेम्प्ट खा के समझ में आया गेम कैसे करते। <laughs> समझ में आया क्या? गंदा है पर धंधा है बेटा ये। हम हमारा कोई एडवर्टीजमेंट नहीं कर सकते, पर नॉलेज फ्लॉन्ट करने में मनाही नहीं है। ऐसा नो, नॉलेज के साथ खेलो, खेलना है knowledge. See you know, client तब इंप्रेस होता है जब आप उसको अपने दिमाग से खेल के म-, हराओ, नॉलेज के खेल के हराओ, तब तुमसे क्लाइंट इंप्रेस होगा। ऐसे क्लाइंट इंप्रेस नहीं होते, तुम्हारे जैसे बहुत से लोग हैं जो मार्केट में बैठे हैं। क्लाइंट तब इंप्रेस होता है जब तुम सेम चीज को सेम तरीके से। अब जिस बच्चे ने ये कंसेप्ट पढ़े ही नहीं, सोच के देखो, तुमने पढ़ लिए, इससे ऐसा एडजस्ट हुआ तो क्या, वैसा एडजस्ट हुआ तो क्या। अब जो बेचारे ने अगर टैक्स कैलकुलेशन में पढ़े ही तीन चार सम होंगे, वो बेचारे को क्या समझ में आने वाला है। डिग्री शायद वो भी ला ले, डिग्री शायद वो भी ला ले, गेम क्या हो जाएगा बेचारे के साथ उसको समझ ही नहीं आएगा। गेम अभी नहीं, गेम बाद में होना है उस बेचारे के साथ। समझ आ रही है बात? सो गेम यही है, क्लाइंट को तुम किस तरह से हैंडल करते हो वो तुम पे डिपेंड करेगा। सर इनफैक्ट अगर मैं आपको एक बात बताऊं ना, इन कैपिटल गेन में से एग्जम्पशन भी लाया जा सकता है, उसका टैक्स लायबिलिटी और रिड्यूस किया जा सकता है, पर एक दिन में तुमको समझ नहीं आएगा। जैसे जैसे चैप्टर आगे बढ़ेंगे तुमको समझ आएगा कि ये कैसे होता है, how things works.